Tata Motors ने अपनी एसयूवी harrier का नया संस्करण harrier एक्सटी जोड़ बाजार में उतारा है। कंपनी ने शुक्रवार को बताया कि दिल्ली के शोरूम में इसकी शुरुआती कीमत सोलह दशमलव नौ नौ लाख रुपए है। कंपनी की फ्लैगशिप एसयूवी का नया एक्सटी वेरिएंट पैनारोमिक सनरूफ व अन्य नए फीचर्स के साथ आती है। Tata Motors ने अपने एक बयान में कहा है कि एक्सटी वेरिएंट की इस शुरुआती कीमत पर कार केवल उन्हीं ग्राहकों को मिलेगी, जो सितंबर में बुकिंग कराएँगे और 31 दिसंबर 2020 तक इसकी डिलीवरी ले लेंगे। कंपनी ने कहा कि इसकी कीमतों में एक अक्टूबर के बाद से इजाफा किया जाएगा। आज के मार्केट को देखते हुए फीचर्स काफ़ी अहम हो गए हैं। इसके साथ ही भारतीय कार निर्माता अपडेटेड मॉडल को कुछ नए फीचर्स जैसे कि एम्बिएंट लाइटिंग, लेवल दो ADAS tech connected car technology के साथ लेटेस्ट इंफोटेनमेंट यूआई और एक इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक के साथ पेश करेगी। इंजन और पावर की बात की जाए तो नई tata harrier facelift में 2.0 लीटर क्रायोटेक डीजल इंजन दिया जाएगा जो कि 170 bhp की पावर और 350 Nm का टॉर्क जनरेट करेगा। ट्रांसमिशन की बात की जाए तो इसमें 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक और 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलेगा। tata harrier facelift में 1.5 लीटर टीडी पेट्रोल इंजन भी मिल सकता है। जैसा कि facelift मॉडल में होता है, harrier के बाहर कुछ कॉस्मेटिक बदलाव नजर आएँगे, जैसे कि नए हेडलैम्प डिजाइन, डीआरएल के साथ साथ एक नए फ्रंट बम्पर जैसा बड़ा बदलाव मिलेगा। ये बदलाव ऑटो एक्सपो 2023 में शोकेस harrier ईवी के डिजाइन के जैसे होंगे। साइड प्रोफाइल काफी हद तक वैसी ही रहेगी, हालाँकि अलॉय व्हील में नया डिजाइन नजर आ रहा है। रियर में एलईडी टेल लैंप्स दी गई हैं और बूट लिप में एक कनेक्टिंग लाइट स्ट्रिप होने की उम्मीद है। फिलहाल 2023 Tata Harrier facelift testing में चल रही है। Tata Motors अक्टूबर 2023 के आसपास 2023 Harrier facelift एसयूवी लॉन्च कर सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो प्रोडक्शन सितंबर 2023 में शुरू होने की उम्मीद है। कीमत के मामले में यह मौजूदा मॉडल से ज़्यादा होने की संभावना है, बाकी सटीक जानकारी लॉन्च के वक्त ही पता चलेगी।